कि नमस्कार किसान भाहियो मंडी वाजर भाव अपडेट में आपका हर्दिक स्वागत है जेसा की किसान भाहियो आपको पता आपको पता होगा कि स्वयविन की कीमते 7900 तक गई थी उसके बाद से मुनाफ़ वस्यूली बनी लेकिन इंटर्जेशनल मार्केट के अंदर दोलर के आसपास ही ट्रेड करता नजर आ रहा है लेकिन आज यूएस स्वयविन का भाव शत्रासु डोलर के नीचे ही रहा है लेकिन और रुजान से यही जानकारी सामने आई है कि स्वयविन का मार्केट तेज रहेगा आपको बता दे कि ब्राजिल और अलजेंटिना में स पूसा भारत में भी किसानों ने स्वयविन स्टोक्स किया था और केमतों को बढ़ने के बाद स्वयविन को बेचा गया था जिससरे वा किसानों को वहुत ही मुनाफ़ग रहा था ऽा कि आ भारत की बहुस सी मंडियों में किसान भायों ने किसी इस्तर पर सोयविन को बेचा है पोजानकारों का अब भी यहीं मानना है कि फ़ञाइआज हजार के ऊपर जा सकता है तो ऐसे में खाद तेलों का भाव में जबर्दस्त तेजी देखने को मिल सकती है दर्शिय युक्रेन में युद्ध की वज़े से खाद तेलों की सप्लाई केन तूड गई है तो ऐसे में इन सब का मार्केट सोयविन की कीमतों में देखने को जरूर मिलेगा आने वाले समय में स्वयविन का इस्तर 8200 से 8300 तक जा सकता है उम्मीद है किसान भाईयो ये जानकरी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक सब शेर करे और साथ ही हमारे चैनल को सबस्काइब करे और बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि आने वाली जानकरी आपको सही समय पर चापत हो सके दन्यवाद चैनल